इस बुलेटिन की शुरुआत कर रहे हैं एक बड़ी खबर के साथ। नगरीय निकाय चुनाव से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता दें, कांग्रेस 9 जून को महापौर प्रत्याशियों की घोषणा कर सकती है। पीसीसी चीफ कमलनाथ 8 और 9 जून को एक बैठक करने वाले हैं। Bhopal से ही महापौर के प्रत्याशी तय होंगे। इंदौर से संजय शुक्ला का नाम लगभग तय माना जा रहा है। नगरीय निकाय चुनाव से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, कांग्रेस 9 जून को महापौर प्रत्याशियों की घोषणा कर सकती है। तो पीसीसी चीफ कमलनाथ 8 और 9 जून को एक बड़ी बैठक कांग्रेस के लेने वाले हैं। इसके बाद प्रत्याशियों के नामों पर मुहर लग सकती है। Bhopal से ही महापौर के प्रत्याशी तय होंगे।
MadhyaPradesh में नगरीय निकाय चुनाव को लेकर घोषणा हो चुकी है, लेकिन अब तैयारियां हैं कि आखिर प्रत्याशी होंगे कौन, क्या होगा इसका आधार। मेरे साथ सीपी सीकर है। कांग्रेस से तो ये कहा भी जा रहा है कुछ लोगों को हरी झंडी भी दे दी गई। सर, कई लोगों को हरी झंडी दे दी गई है कांग्रेस की तरफ से।
नहीं, देखिए, प्रदेश कांग्रेस कमेटी की ओर से हमारे अध्यक्ष कमलनाथ जी ने जो निर्देश दिए हैं उस अनुसार हर जिले में जिला चयन समिति बना दी गई है और जिला चयन समिति ही नगर पालिक निगम, नगर परिषद और नगर पालिका, इनके जो प्रत्याशी हैं या इनके जो अध्यक्ष हैं या महापौर हैं, उनके नामों का चयन करके लिस्ट हमने यहाँ मंगाई है। अभी कहीं घोषणा नहीं हुई, केवल इंदौर में संजय शुक्ला के नाम की घोषणा हुई है, वो मेयर पद के हमारे कांग्रेस के प्रत्याशी होंगे। इस तरह बहुत तेज़ी से तैयारी चल रही है। हमारा प्रयास होगा कि नामांकन पत्र जैसी शुरुआत हो कांग्रेस प्रत्याशी के नामों की घोषणा कर दी जाए।
कमलनाथ जी कब पहुंच रहे हैं, कब तक फीडबैक आप लोग के पास आ जाएगा?
नहीं, कमलनाथ जी तो नियमित रूप से चर्चा कर रहे हैं। जो प्रत्याशी हैं या जो हमारे जिला कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, जो प्रभारी हैं, वो उनसे बात भी कर रहे हैं। दो तीन रोज में कमलनाथ जी Bhopal आ जाएंगे।
अब कमलनाथ जी कब बैठक लेने जा रहे हैं, कब से ये चीज़ देख
संभव तो आठ या नौ तारीख से शुरुआत कर रहे हैं, आठ और नौ तारीख से।
क्या करेंगे 9 तारीख की बैठक में, क्या हो सकता
नहीं नहीं, उसमें भी प्रत्याशियों को फाइनल करेंगे ना, क्योंकि ग्यारह तारीख से तो मेरे ख्याल से नामांकन पत्र चालू हो रहा है, तो उसमें खासकर मेयर प्रत्याशी तय Bhopal से हो जाएंगे। बाकी जगह तो हमारी नगर पालिका, नगर परिषद है, उसे वहाँ के स्थानीय लोग तय करेंगे।
है? तो संभावना यही है कि 9 तारीख तक शायद कमलनाथ जी तय कर लेंगे कि कौन होंगे महापौर के प्रत्याशी। कई नामों की चर्चा है और प्रयास यही है कि विनिंग कैंडिडेट हो, वो चाहे विधायक हो, सांसद हो या किसी भी पद पर हो, लेकिन यदि वो जीत दिलाता है तो यही इसी रणनीति के साथ कांग्रेस आगे बढ़ने वाली है। आशीष खरे के साथ मनोज सैनी बंसल, Bhopal.
चलिए और ज्यादा चर्चा इस पर हम करेंगे। हमारे executive editor Manoj Saini ji live हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मनोज जी, कुछ ही देर पहले हम चर्चा कर रहे थे कि कांग्रेस जल्द ही नामों की घोषणा कर सकती है और देखिए अब तारीख साफ हो चुकी है, 9 जून को बैठक होगी। इसके बाद क्या कुछ सामने आ सकता है, कौन से ऐसे नाम जो लगभग तय माने जा रहे हैं?
देखिए अवंतिका, सुबह हमने दिखाया भी था कि लगभग एक आधा दर्जन से ज्यादा महापौर तय है किसको कांग्रेस टिकट देने जा रही, जिसमें संजय शुक्ला की नाम की घोषणा हो चुकी है। जैसे सीपी शेखर खुद इस बात की पुष्टि कर रहे थे, Bansal News पर बोल रहे थे कि संजय शुक्ला का नाम तय हो गया। लेकिन बाकी हम बात करें तो महापौर प्रत्याशी को लेकर जहां तक कहा जा रहा है, बुरहानपुर से जो नाम चल रहा है वो सरिता का है, सरिता भगत का लगभग तय माना जा रहा है। इसी तरह सतीश सिकरवार की पत्नी का नाम तय माना जा रहा है। उज्जैन से महेश परमार का नाम लगभग तय है, उनको कह भी दिया गया है कि वो काम की तरफ लग जाए, लेकिन नामों की घोषणा होना बाकी है। इसी तरह रीवा को लेकर जरूर दो नाम चल रहे हैं, अजय का और दूसरा मंगू सिंह जो वहां के जिलाध्यक्ष, इनके नामों पर चर्चा चल रही है। लेकिन 9 तारीख को सबसे बड़ी खबर यह है कि 9 तारीख को कांग्रेस अपने प्रत्याशी घोषित कर सकती है। यानी साफ है कि कांग्रेस बढ़त लेना चाहती है, भारतीय जनता पार्टी से पहले अपने प्रत्याशी तय करके ये एक मैसेज देना चाहती है कि हम बहुत आगे चल रहे हैं और किस तरह के प्रत्याशी को हम चुनाव मैदान में उतारने जा रहे हैं, ताकि बढ़त के साथ एक चुनौती भी दिखाई दे और एक मैसेज भी जाए। तो बहुत अलग तरह से कांग्रेस इस रणनीति के साथ काम कर रही है। नौ, आठ और नौ तारीख को कमलनाथ जी बैठक लेने जा रहे हैं, बैठक में इस बात का तय हो जाएगा। और बड़ी खबर यह भी है कि Bhopal से ही महापौर के प्रत्याशी तय होंगे, बाकी नगर पालिका और बाकी नगर पंचायत के जो प्रत्याशी है वो एक चयनित कमेटी बनाई गई है जिला स्तर पर, वो तय करने जा रही। तो 9 तारीख को प्रत्याशी तय कर देगी कांग्रेस महापौर।
निश्चित एक अलग ही रणनीति के साथ कांग्रेस इस बार नजर आ रही है। शुक्रिया आपका मनोज जी इस पूरी चर्चा के लिए। तो बड़ी खबर निकाय चुनाव से जुड़ी आपको हम बता रहे हैं, कांग्रेस 9 जून को महापौर प्रत्याशियों की घोषणा कर सकती है।